नमस्कार दोस्तों हमारे यूटूग चैनल इजाम लटर में आपका स्वागत है दोस्तों आज हम लोग भारत का भुगोल का एक बहुत ही महतपूर अध्याए भारत के भौतिक परदेश से जुड़े जो है सभी प्रशनों को पढ़ेंगे जो परिच्छा की दृष्ट से उप्योगी है और इसमें से आपको सभी परिच्छाओं में परशन देखने को मिलते हैं आप सभी लोग परिच्छा देते ही हैं परशनों को देखने के बाद आपको लगेगा कि परशन महतपूर है या नहीं तो यदि वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक शेयर कर दीजेगा और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजेगा चलिए वीडियो को जो है शुरू करते हैं पहला परशने निम्नांकित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है तो ये दिया हुए मांट अबू अरावली पहाडियां तो ये जो है आपका सही है तो भी है कुडाई कनाल पलनी पहाडी पे है ये भी सही है C है उटक मंदलम यह नेल गिरी पहाड़ीयों परिश्थित है और चौता दिया है आपका सिमला पीर पंजाल स्रेडी यह जो है आपका गलत है सिमल कहा है तो यह धावला धर स्रेडी में है तो इस तरह जो है आपका आपसन D यहां सही हो जाएगा और अगला कोशन निम्नांकित में से कौन सा कथन असत्त है तो यह है नागा पाड़ियों की सरवच चोटी सारमती है तो बिल्कुल सही है ब्य है हिमाले की सरवाधिक चोड़ाई कसमीर राज में है जो यदुब सही है तो यह जो है आपका कलत है जो है आपसन D यहां सही हो जाएगा और अगला कोशन निम्नांकित दर्रों का पश्चिम से पूर की ओर सही करम में बिवर्स्तित करना है पहला है जिलेपला, दूसरा है बोंडिला, तीसरा है लिपुलेख और चोथा है बनिहाल धर्रा तो आपको जो है पूरु से पश्चिम से पूरु की और जो है इसे दर्साना है तो सबसे पश्चिम में कौन सा दर्र हो जाएगा तो यह हो जाएगा आपका बनिहाल दर्र जो की जम्मू कास्मीर में है उसके बाद जो है आपका हो जाएगा लिपुलेक दर्र जो की उत्राकंड में है उसके बाद जो है आपका होगा जिलेपला दर्रा जो की सिक्किम में है उसके बाद होगा आपका बोमडीला जो की अवडांचल प्रदिस में है तो इस तरह आप देख सकते हैं पहले बनिहाल फिर लिपुलेक उसके बाद जिलेपला और फिर बोमडीला तो आपसन C जो है यहां से हो जाएगा और अगला कोशन है जम्मू कस्मीर सडक मार्ग जोहर सुरंग से होकर भुजरता है जोहर सुरंग निम्नांकित में से किस दर्दे से सम्बन दित है तो इसका सही जो अंसर हो जाएगा आपसन A से हो जाएगा बनिहाल दर्रा और अगला कोशन है कस्मीर को सेस भारत से जोडने वाला दर्रा कौन सा है तो इसका सही जो अंसर हो जाएगा आपसन C से हो जाएगा बनिहाल दर्रा और अगला कोशन है हिमाले परवतमाला का निर्मार निम्नांकित में से किसके परडाम सोरूप हुआ है तो इसका सही जो अंसर हो जाएगा आप्षन B से विएगा महादीप प्लेटो के अभिशरण द्वारा जो है हिमाले परवतमाला का निर्मार हुआ है और अगला कोश्चन निम्नांकित में से कौन सा कथन ऐसत्त है तो ये दिया हुए कि कस्मीर, सिमला, गढ़वाल, ग्रिवाखंड यानि कि नैपे के उधारण है तो बिल्कुल सही है B है धौला धर लगो हिमाले की सरवाधिक महतपूर परवत स्रिंखला है तो यह भी जो है सही है और C है सिमला धौला धर स्रेडी पर इस्तित है तो यह भी जो है सही है और D है हिमाले में जो आला मुखी क्रिया के प्रमार सिक्किम में देखने को मिलते हैं तो यह जो है आपका आपसन D यहां गलत हो जाएगा तो आपसन D यहां सही होगा और अगला कोशन है गारो खासी और जैनतिया पहाड़िया निम्नाइगित में से किसका भाग है तो इसका सही जो आपसन D सही होगा गारो खासी और जैनतिया जो है दक्कन पठार का भाग है और अगला कोशन है निम्नाइगित में से कौन सा कथन ऐसकते है तो पहला है मकालू और मनसालू प्रवत चोटिया हिमाद्री की है तो यह सही है आपका C है सिंधु नदी के गार्ज से ब्रमपुत नदी के गार्ज तक हिमाले की लंबाई लगभग 2400 किलोमीटर है तो यह भी आपका सही है और D है मालाबार्तट गुजरात और गोवा के बीच बिच्ट्रित है तो यह जो है आपका गलत हो जाएगा मालाबार्तट गीरल के बीच इस्तित है तो D जो है आपसन यहां सही हो जाएगा और अगला कोशन है निम्न में से कौन सा कथन ऐसत्त है तो यह दिया हुआ कि लद्दाक का मैदान जो है हिम तरंगित मैदान है तो आपका यह सही हो जाएगा B है लटकती घाटी जैसी रचना सिमसा नदी से सम्बंधित है तो यह भी जो है आपका पाएज जाएगा और C है मेघालय में अस्थ्लाकृतियां पाई जाती है यह भी जो है आपका सही हो जाएगा और D है कि गहरी अवनालिका योम भीहड युक्त भूमी तुंग भद्रा नदी की घाटी में देखने को मिलती है तो यह जो है आपका option D यहाँ गलत होगा तो आपसे असत्य पुछा गया है तो D आपसन यहाँ सही हो जाएगा और अगला कोशन हिमाले की प्रवस्त्रेडियों में जो समलित नहीं है वह है तो यहां जो से हो जाएगा आपका option ए से हो जाएगा कारा कोरम स्रेडी हिमाले की प्रोस्रेडी वे समलित नहीं है बाकी ब्रहत हिमाले, लगु हिमाले, सिवालिक और मध्ध हिमाले इसमें समलित है और अगला कोशन है कलिपोंग को लहासा से जोडने वाला दर्रा कौन सा है तो इसका सही जो अंसर हो जाएगा आपसन ए से जोगा जिलेपला दर्रा जो है कलिपोंग को लहासा यानि की तिब्बत से जोडता है और अगला कोशन है बुर्जिल तथा जोजिला दर्य निम्नि में से किस राज्य में इस्तित है तो इसका सही जो एंसर हो जाएगा आपसन C से हो जाएगा ये जम्मू कास्मीर के दर्य है और अगला कोशन हिमालय में सबसे गहन अपरदन है इसका सही जो एंसर होगा आपशन B से उजाएगा C वाली कुपांत में और अगला कोशन है सहयाद्री निम्नांकित में से किस प्रकार के परवत का उधारण है तो इसका सही जो एंसर होगा आपशन A से उजाएगा भरंसोत परवत का उधारण है सहयाद्री और अगला कोशन है छोटा नाकूर पठार की सबसे उची परवत चोटी कौन सी है तो इसका सही जोए इसरोगों का आप्शन सी से हुजाएगा जो है पारसनात और अगला कोशन है नीचे दिये गए भारत के मानचित्र में एक दो तीन और चार द्वारत चिन्हित समुद्र तटी भागों के नाम करम से आपको बताना है अब देख सकते हैं पहला यहाँ है दूसरा यहाँ तीसरा यह और चौथा यहाँ तो आपको इन भागों के नाम बताना है आपसन नीचे दिया हुआ है तो पहला वाला भाग जो है यह हो जाएगा आपका यह जो है यह महराष्ट और जो है गुजरात की गुवा के बीच जो है इस्तित है तो यह हो जाएगा आपका महराष्ट और गुवा के बीच जो है तट उसको बोला जाता है कोंकर तट उसके बाद जो है दूसरा यहाँ यह किरल के बीच जो है तट है तो किरल के तट को कहा ज प्रवत्चोटियों पर पहला है एवरेश्ट, दूसरा मकालू, तिसरा अनपूरा, चोथा कंचन जंगा तो उपरोक्त में से सबसे पूर में इस्थित चोटी कौन सी है तो आपको जो है सबसे पूर में इस्थित चोटी बताना है तो सबसे पूर में हो जाएगा आपका कंचन जंगा जो की जो है सिक्किम में इस्तित है तो आप्षन B यहां से हो जाएगा और अगला कोशन है नील गिरी और अन्ना मलाई पहाडियों के बेच इस्तित दर्रा कौन सा है तो इसका सही जो अंसर हो जाएगा आप्षन B से हो जाएगा पाल घाट दर्रा जो की किरल में है और अगला कोशन है तमिलनाडु राजी का सबसे उचा परवत सिखर कौन सा है तो इसका सही एंसर होगा आपशन A, 12 बेटा और अगला कोशन है निमलिखित में से कौन सा राजस्थान का मरू जिला है यानि की मरू अस्थल जिला है तो इसका सही एंसर हो जाएगा आपशन C से हो जाएगा बाडमेर जिला जो है राजस्थान का मरू जिला है यानि की मरू अस्थल जिला है और अगला कोशन है निम्न परवत सिखरों का उचाई की घरते करम में सही अनुकरम है पहला है कंचन जंगा दूसरा गौडविन आस्टिन केटू और तीसरा है नंगा परवत और चोथा है नंद देवी तो आपको जो है उचाई की घरते करम में सही अनुकरम में से बताना है कौन सा आपसे यहां से हो जाएगा तो सबसे पहला है यहां कंचन जंगा तो कंचन जंगा के उचाई जो है वह है 8,598 मीटर और दूसरा है गाडविन आस्टिन यानि की केटू जिसको आ जाता है तो केटू की उचाई है 8,611 जो कि भारत की सबसे उची परवत चोटी है और तीसरा है नंगा परवत की उचाई है 8,124 मीटर और नंदा देवी जो की उत्रखंडवे है इसके उचाई है 7,816 मीटर तो आपको जो है करम से दसाना है सबसे उंचा हो जाएगा आपका केटू यानि जिसके उचाई 8,611 है उसके बाद जो हो जाएगा आपका कंचन जंगा जिसके उचाई 8,598 मीटर उसके बाद जो हो जाएगा आपका नंगा प्रवद जिसके उचाई है 8124 मीटर उसके बाद होगा नंदा देवी जिसके उचाई है 7816 मीटर तो इस तरह आप देख सकते हैं आपसन B जो है यहां सही हो जाएगा दो एक तीन और चार और अगला कोशन है जलोड संकूओं तथा अंतह संकूओं के सबसे अच्छे उदाहरण किस राज में देखने को मिलते हैं तो इसका सही जो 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 होगा आपसन A से हो जाएगा बिहार में और अगला कोशन है निम्नांकित में से कौन सी परवस्रेड़ी प्रुवांचल से संबंदित नहीं है तो इसका सही जो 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 होगा आपसन D से हो जाएगा मैकाल स्रेड़ी जो है प्रुवांचल से संबंदित नहीं है और अगला कोशन है दच्छिड भारत का सरोच परोथ सिखर है और अगला कोशन है निम्लिखित में किसका सुमेल सही नहीं है तो A है पीर पंजाल लगु हिमाल है और B है केटू कारा कुरम स्रेडी और C है करिवाज यह कस्मीर घाटी और D है पोटवार कुमाई हिमाले तो आपको बताना है कौन सा सुमेलित नहीं तो आपसन D जो है यहां सेव जाएगा D जो है सुमेलित नहीं है पोटवार जो है यहां कुमाई हिमाले में नहीं है बाकी पीर पंजाल जो है लगू हिमाले में है और केटु जो है कारा कुरम स्रेडी में है और करिवाज जो है कश्मीर घाटी में इस थिते तो अपका यहां आपशन D सेव जाएगा और अगला क्षिन है पाक्ड भूम ही पाई जाती है तो इसका सही जरी अंसर हो जाएगा आपशन B सेव जाएगा और अगला कोशन है निम्नांकित में से कौन सी पहाड़ियां पश्मी घाट से संबंधित नहीं है इसका सही जो इंसर हो जाएगा आप समद्धित सी से जाएगा पाल कॉंड़ा जो है परश्मी घाट से संबंदित नहीं है बाकी निलगिरी अन्नमलाई और इलाइची पाड़िया जो है परश्मी घाट से संबंदित है और अगला कोशन है प्राइदीपी पठार के संबंध में नेमलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है तो यह प्राइदीपी पठार कठोर सेलो का प्राचीन भूखंड है तो यह जो है आपका सही है भी है यह तिर्भुजाकार है तो प्राइदी भी पठार जो है तिरुजाकार है यह भी सही है और सी है इस पठार में जो है अरावली जैसे प्राचीन वलन इस्तित है यह भी जो है सही है आपका और आगे जो है डी जो है इसमें अधिकतर तलचटी चट्टाने पाई जाती है तो D option जो है यहाँ आपका गलत हो जाएगा तो D option यहाँ सही हो जाएगा आपसे असर्थ कर पूछा गया था और अगला question है महाबलेश्वर निमलखित में से किस राजी में इस्तित है तो उसका सही जो अनसर हो जाएगा option B से हो जाएगा महामअराश्ट महाबलेस्वर जो है वह महराष्ट में स्टित है और अगला कोश्में हिमाले की निमलेखित में से कौन सी स्रेड़ी सरवाधिक चोड़ी है तो इसका सही जो इंसर हो जाएगा da a si gi na gi लगव हिमाले स्रेड़ी जो है by sateur G das 12 मुला दर्रा इस्त है तो इसका सही जो इंसर हो जाएगा option A से हो जाएगा जो है पीर पंजाल स्रेडी में इस्तित है और अगला question है चंडीगर किस पहाड़ी के नीचे इस्तित है तो इसका सही जो इंसर हो जाएगा option B से हो जाएगा सिवालिक पहाड़ी के नीचे इस्तित है और अगला कोशन है भारत की दच्छिर्तम प्रवत माला कौन सी है तो इसका सही जो एंसर हो जाएगा आपशन D से हो जाएगा कार्डेमम प्रवत माला जो है भारत की दच्छिर्तम प्रवत माला है और अगला कोशन है राची का पठार उदारण है किसका तो इसका सही जो एंसर होगा option D से हो जाएगा उत्थित पेनी प्लेन का उतारण है राची का पठा और अगला कोशिन भारत का प्राची नितम परवत क्रम कौन सा है तो इसका सही जो एंसर हो जाएगा option C से हो जाएगा जो है रावली स्रेडी जो है भारत का प्राचीनितम परवस्रेडी है और अगला कुशिन भारत का कौन सा प्राचीन पठारी भाग सबसे उचा उठा है इसका सही एंसर होगा आपशन D से होगा पश्मी घाट के दच्छिड वर्ती पहाड़ी यां जो है प्राचीन पठारी भाग का जो है सबसे उचा उठा भाग है और रगला कोशे ने पीर पंजाल स्रेडी पाई जाती है तो इसका सही जो इसर होगा आपशन B से हो जाएगा जो है जम्मू कास्मीर में और अगला कोशे ने धावला धर प्रवत स्रेडी निमलिखित में से किस राज्य में अवस्तित है तो इसका सही जो इसर हो जाएगा आपशन D से हो जाएगा हिमानचल परदेश में और अगला कोशे ने सूची 1 को सूची 2 से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिये गए पूर से सही उत्तर चुनिए तो आपको बताना है कौन सा बिकल्प यहां सही हो जाएगा तो सबसे पहले है भरंसोत यह हो जाएगा आपका सहयाद्री यहनिकि यह का दूसरा बलित परवत यह किसका उदारण है तो यह हो जाएगा हिमाले और अवस्ष्ट यह आपका हो जाएगा नीलगिरी और जौला मुखी यह राजमहल पहाडिया तो अब देख सकते हैं बिकल्प जो है यहाँ सी जो है मैच कर रहा और अगला कोशन हिमालय का सरवादी कुछा भाग बिद्धमान है कहाँ पर तो इसका सही जो हो जाएगा आपसन सी नेपाल हिमालय में जिसको माउंट एबरेष्ट के नाम से जाना जैता है जिसके उचाई है आठ चार आठ सो पचास या फिर कहीं कहीं आपको अनतालिस मीटर जो है देखने को मिलता है और अगला कोशन है निम्न में से कौन सबसे नई प्रवस्रेडी है तो इसका सही जो एंसर हो जाएगा आपसन बी से जोगा सिवालिक स्रेडी जो है सबसे नई प्रवस्ट्रेडी है और अगला कोशन है भारत के दच्छडी पठार का सरोच बिंदु अवस्थित है कहाँ पर तो इसका सही जो एंसर हो जाएगा आप्शन डी से हो जाएगा अन्ना मलाई में और अगला कोशन है निम्न में से कौन सा उत्तर से दच्छड की और सही क्रम में है तो आपको बताना है जो है इसमें से कौन सा बिकल्प सही हो जाएगा जो की उत्तर से दच्छड की और दरसा आया गया है तो इसका जो सही है इंसर हो जाएगा आपसन B यहां से हो जाएगा बिंध्या चल उसके बाद फिर नर्मदा फिर सकुड़ा उसके बाद फिर ताप्ति और अगला कोशन है कथन A दिया है कि पश्चिमी घाट जो है वास्तविक परवत नहीं है ताप्ति आर दिया है कि पश्चिमी घाट बरतमान रूप में उच्छेपित पठार का खड़ा पश्चिमी कगार है तो निमनिखित कूर से सही उत्तर चुनिए तो यहां जो सही हो जाएगा आपका आपसन ये जो सही हो जाएगा ये और आर जो है सही है और आर जो है ये की सही ब्याक्या है यानि कि पश्मी घाट जो है वास्तवी परवत जो है नहीं है सही है और पश्मी घाट जो है बरत्मान रूप में जो है उच्छेपित पठार का खड़ा पश्मी कगार है तो दोनों जो है सही है और अगला कोशन है धवला धर तथा पीर पंजाल नामक प्रवत स्रेडिया और अस्थित है तो इसका सही जो अंसर हो जाएगा आपसन B से हो जाएगा जो है लगू हिमाले में अगला कोशन है भावर पेटी पाई जाती है तो इसका सही जो अंसर हो जाएगा आपसन D से हो जाएगा सियाचीन छेत्र को जो है बरत्मान में जो है सफेद पानी के नाम से जाना जाता है और अगला कोशन है किस भारती राजी का आंसीक भाग हिमालय परवत के उत्तर में इस्थित है तो इसका सही एंसर हो जाएगा आप से लिए जम्मू कास्मीर और अगला कोशन है कयाल निम्न में से क्या है तो यह जो है बहुत ही महतपूर कोशन है इसे याद जरूर रखिएगा तो कयाल जो है यह केरल के तट पर मिलने वाले लैगून को कहा जाता है और अगला कोशन है जोजिला दर्रा निम्निखित में से किसको जोडता है तो इसका सही जो एंसर हो जाएगा आपसन C से जाएगा ले है योम स्री नगर को जोडता है जो जीला दर्रा और अगला कोशे ने भारत का कौन सा भुवाकरितिक बिभाग प्राची नितम है तो इसका सही जो एंसर होगा आपसन C से होगा प्राइदीपी पठार और अगला को चोटी है तो इसका जो सही एंसर होगा आपसन B से हुजा गया केटू गार्ड विनाश्टी जो है कारा कूरम परवस्रिंखला की चोटी है और अगला कोशन है पूर्मी घाट यों पश्मी घाट को जोडने वाली पहाड़िया निम्नाइकित में से कौन सी है तो इसका सही जो अगला कोशन है निम्नागित में से हिमालय का परवत पदी परदेश है तो इसका सही एंसर हो जाएगा आपसन ए सिवालिक और अगला कोशन है पश्मी घाट यम्निकित में से किस तरह की परवस्रेडी है तो इसका सही जो एंसर हो जाएगा आपसन ए से विजएगा बलाग परवत पश्मी घार जो है बलाग परवत किस रेड़ी है और अगला कुशन है हिमाले में मुख सिमान्त भरंस प्रिथक करता है तो इसका सही जो एंसर हो गा option C save जएगा जो है मद्ध हिमाले को सिवालिक से और अगला कुछन है दंड कारण ने छेतर अवस्थित है तो इसका सही जो अशर हो जाएगा option B save जाएगा 36 गर यो ओड़िसा में दंड कारण ने छेतर अवस्थित है और अगला कुछन तो ये है हिमालय परवत में अधिकांस नवीन चट्टाने है तो यह सही है आपका भी है हिमाले का उत्थान जो है प्लियोशीन तथा प्लिश्टोशीन काल में हुआ है यह भी सही है और C हिमाले का बरतमान स्वेरूप हिमानी तथा प्रवाहिद जल के कारियोदार निर्मित हुआ है यह भी जो mustी हो जाएगा और forgot J जो हिमालय प्रवट में अधिकतम आगने चट्थाने पाए जाती है & तो यह है आप गलत हो जाएगा तैनी option B जो है यहां सही हो जाएगा कि अगला कोश्ण अर आवली स्रेडियो की अनुमानित ायू जो है कितनी है तो इसका सही जो एंसर होगा आपसन C से हो जाएगा जो है पांसो सततर मिलियन बर्स जो है रावली से रेडियों की अनुमानित आयू है और अगला कोशन सन्रचनात्मक द्रिष्ट से सीलांग का पठार इसका अंग है तो इसका सही जो अंसर हो जाएगा आपसन ए से हो जाएगा प्राइदीपी भारत का और अगला कोशन है निम्न परवत चोटियों का पूरू से पस्चिम की और सही क्रम है तो आपको जो है इनमें से पूरू से पस्चिम की और सही क्रम में दरसाना है कौन सा आपसन यहां से हो जाएगा तो सबसे पूर्व में आपका हो जाएगा कंचन जंगा जो कि सिक्किम में है तो उसके बाद मकालू हो जाएगा उसके बाद येवरेश्ट फिर अनपूडा तो आपसन B यहां से हो जाएगा और अगला कुछन के कथन A कि दिया है कि हमाले के उत्री ढालों पर हीम नदियों का जम्मा हो अधिक है कारण R है कि हमाले के उत्री ढाल अपेच्छा कृत मंध है तो निमनखित कूट से सही उत्तर चुनिए तो यहां जो सेव जाएगा आपसन ने सेवगा A और R सही है और R जो है A की सही ब्याख्या है और अगला कोशन है सूची 1 को सूची 2 से मिलान करना है एक तरफ घाटी का नाम दिया हुआ दूसरी तरफ राज ये की स्राज में इस्तित है तो कूट के माध्यम से आपके बताना है तो चली जो है देखते है मरखा घाटी जो है कहा इस्तित है तो ये जो है जमू कास्मीर में इस्तित है मरखा घाटी तो एका तीसरा हो जाएगा आपका और उसके बाद जो है जूकू घाटी ये नागा लैंड में है तो बी का चौथा हो जाएगा तो आप देख सकते हैं आपसन डी जो है यहां मैज कर रहा है उसके बाद जो है सांगला घाटी जो है यह कहा है तो यह हीमानचल परदिश में है उसके बाद यूथांग घाटी जो है यहां सिक्किम है तो डी जो है यहां आपका सही हो जाएगा और अगला कोशन है सूची 1 को सूची 2 से यह भी मिलान करके सही उत्तर का चैन करना है और पूट के माधेम से बताना है आपको कौन सा विकल्प यहां सब यह हो जाएगा तो चलिए देख लेते हैं सबसे पहले दककन ट्रेप यह किसका भाग है तो यह केटेसियस आदी नूतन का भाग है यानि ये का तीसरा हो जाएगा उसके बाद पस्चिमी घाड दिया हुआ है पस्चिमी घाड जो है ये उत्तर नूतन का भाग है और फिर अरावली दिया हुआ है अरावली जो है यह प्रीकेम्बियन का भाग है उसके बाद अरमधात आपती जलोड नichyav जो है अतियन तनूतन काल का है तो ये का जो है आपका यहां तीसरा होगा आप B का जो है पहला C का जो है दूसरा हो जाएगा और D का जो है पांच बाद तो बिकल्प में जो है आप देख सकते हैं तो बिकल्प जो है यहाँ आपका बी जो है सेव जाएगा और अगला कुशन है भारत वर्ष के पश्मी तटी निम्नांकित सहरों पर विचार कीजिए पहला है जंजीरा दूसरा कुन्नूर तीसरा है नागर कोईल चोथा है सिंध दूर्ग तो उत्तर से दथिड ए नगरो का सही करम क्या होगा तो पूत की माध्यम से आपको बताना है जंजीरा जो है यह कहां है तो यह महाराष्ट में है जो की यह सबसे उत्तर में है उसके पाद गुनूर जो है केरल में है और उसके बाद नागर कोईल जो है यह है तमिल नाडु में है और सिंदु दूर्ग यह भी जो है महाराष्ट में है आपका तो आपको जो है उत्तर से दच्छिड की करम में जो है दरसाना है तो सबसे उत्तर में आपका जंजीरा हो है उसके बाद जो है आपका हो जाएगा जंजीरा के बाद जो है सिंदुदूर तो एक चार उसके बाद जो है कनूर हो जाएगा जो की केरल में है उसके बाद सबसे ल तो इसका सही जो अंसर हो जाएगा आपसन ए से जो जाएगा अनाय मूड़ी जो है यह दच्चित भारत की सबसे उची चोटी है और अगला कोशन है निमलखित में से कौन सुमेलित नहीं है तो लिपल एक दर्रा जो है उत्राखंड में दिया हुआ है तो यह आपका सही है नातुला दर्रा अउडांचल प्रदेश दिया हुआ है तो यह आपका गलत हो जाएगा नातुला दर्रा कहा है तो यह सिक्किम में है और नेक्स्ट है आपका रोहतांग दर्रा हिमांचल और अगला कोशिन है निम्नी में से कौन सा हिमनत सबसे बड़ा है। जाएगा सेस्वेगा सियाचिन भशक्तित यूग्मों पर विचार किजिए, एक तरब पहाडिया दिया हुआ, दूसरी तरब 9 है तो पहला है काड़ामपाहडियां और मंदल तट दूसरा कैमूर पारियां कॉंकर तट तिसरा महादेव पहाड़ियां मद्भारत चोथा यह मिकिर पहाड़ियां पूरोद्ạo भारत तो उप्यूक तीव मो though में से कौन जो है सही सुमेलित है आपको बताना है कि आया तो यहाँ जो है पहला है काड़वम पाड़िया और कोड़ो मंदल तट कोंग यह जोैसा आपका ehलत हो जाएगा कहमूर पाड़िया और मादेव भारत में यह सही हो जाएगा आपका उसका पynाशन City सी जो यह ऑपा बन युट्समीर नहीं है उत्र चुछाँ है प्रिया क liberty आपसे जोयाएं जाएगा स्था जयाक आपसे गलत पूछा गये सुमेलित नहीं है तो प्रिया कोशेंट ही निमलकित हिमणदो में इसे कौन सा उत्रा घंड के कुमाऊं पर चैत्र में अवस्थित है तो इसका सही जो एंसर होगा आपसं सी से जो गाए मिलाम हिमनत जो है यह उत्राखंट के गुमाओं छेत्र में इस्थित है नेक्स्ट कोशन है निमलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है तो यह दिया हुए चांगला तो यह चमु कास्मीर में है सही है रहतांग दर्रा हिमांचल प्रदिश में यह भी सही है बोमडिला दर्रा जो है आउड़ांचल प्रदिश में यह भी सही है सेला दर्रा जो है उत्राखंट दिया हुआ तो यह गलत हो जाएगा सेला दर्रा कहा ह तो ये आउड़ार आणचल प्रदेश में एसे हैं तो आपका डी जो है आपसन से हो जाएगा और अगला कोशन है किरल का कुंटानाड या। कुट्टा नाडू प्रसिध्ध है किसके लिए तो इसका सही जो अंसर हो जाएगा आप्शन ए से हुझाएगा जो है केरल का कुट्टा नाड जो है भारत का नियुनतम उचाई वाला छेत्र है और अगला कोशन है निमलिखित में से कौन सा एक करनाटा केरल यों तमिलनाडू राजियों के मिलन अस्थल पर इस्थित है तो इसका सही जो अंसर हो जाएगा आप्शन डी से हो जाएगा नेलगीरी पहाडियां जो है करनाटा केरल और तमिलनाड राजियों के मिलन अस्थल पर इस्थित है और अगला कोशन है निमलिखित में से कौन सा पटकोई पहाडि को बनाती है तो यह है बीलगिरी रंगा पहाडियां आपसन C जो है सही हो जाएगा और अगला कोशन है दच्छिड भारत के भगवान रंगा ना था जिने भगवान बेंकटेस भी कहते हैं का मंदिर जो है कहाँ इस्थित है तो इसका सही जो एंसर हो जाएगा आपसन B से हो जाएगा तीरुमल्ला पहाडी पर जो है इस्थित है और अगला कोशन है अरावली स्रेडियां किस राज में इस्थित हैं तो यह आप लोग पता ही होगा अरावली सिरी यह जो यह राजिस्थान मीश्टी थे यह जो है खानेक्स कोशन है भारत के पश्मितरी मैदान के उत्री भाग को जिस अन्य नाम से भी जाना जाता है और अगला कोशन है भारत का सरवाधिक अबादी वाला दीव कौनसा है तो इसका सही जो, आनसर हो जाएगा, आप संट, D से जो, जा झागा, साल शट दीप, जिस पर, महराश्ट, जो चुन आइख हो जा झागा, भारत का सरवाधी का बादी वाला डीप है, अगला कोशन है सरवाधी, तटी, या परदन होता है, किस के द्वारा, तो इसका सही जो अंसर हो जाएगा आपसन A से जाएगा लहरो द्वारा जो है सरवारी का परतन होता है और अगला कोशन है निमलेखित में से कौन सा भागोलिक रूप से ग्रेट निकोबार की सबसे निकट है तो इसका सही जो अंसर हो जाएगा कौन सा बिकल्प यहां से हो जाएगा तो एक तरफ जो है राज दिया हुआ दूसरी तरफ सबसे उची चोटी चलिए जो है देख लेते हैं केरल की जो है सबसे उची चोटी कौन सी है तो केरल की सबसे उची चोटी है अनाई मुडी, A का तीसरा हो जाएगा और B है, नागा लैंड नागा लैंड की सबसे उची चोटी है सारा मती, तो जो है B का चोथा हो जाएगा, उत्राखंड की सबसे उची चोटी है नंदा देवी, तो C का जो है, दूसरा हो जाएगा और तमिलाड की जो है सबसे उची चोटी है दोदा बिट्टा तो जो है डी का पहला हो जाएगा तो विकल्प आप देख सकते हैं सी जो है मैच कर रहा है तो सी आप सनिया से हो जाएगा तो दोस्तो जो है ये था भारत का भूल से जो है कुछ महतपूर पस ने वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेर कर दीजेगा और चैनल को अभी तक आप सबस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सबस्क्राइब भी कर लेजिएगा बेल आइकन को प्रेश जरू कर लेजिएगा जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले आपको मिल जाए वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद